बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज हम पढ़ेंगे Schrodinger Wave Equations, ठीक है। तो Schrodinger Wave Equation जो है ना, जिस तरह के पार्टिकल्स के लिए इक्वेशंस डिराइव हुए, तो इस तरह श्रोडिंगर ने एक ये Schrodinger Wave Equation जो है ना, ये पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशंस है और ये श्रोडिंगर ने डिराइव किया था wave natures of wave natures के लिए, ठीक है, ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो हम कहते हैं Schrodinger Wave Equations, ठीक है। इस इक्वेशंस का जो बड़ी अचीवमेंट्स है तो ये हमें साई और साई स्क्वायर के बारे में बताता है। साई स्क्वायर हम कहते हैं प्रोबेबिलिटी डेंसिटी, प्रोबेबिलिटी कहते हैं साई स्क्वायर, ठीक है, कि इलेक्ट्रॉन्स न्यूक्लियस के इर्द गिर्द कहाँ पाए जाते हैं तो उनको हम कहते हैं साई स्क्वायर या प्रोबेबिलिटी, ठीक है। तो इस इक्वेशंस का जो मेन अचीवमेंट्स, मेन कामयाबी है, तो उसने ये इक्वेशन डिराइव है क्या है कि ये इलेक्ट्रॉन कहाँ पाए जाते हैं, तो उसको हम कहते हैं साई स्क्वायर, ठीक है। फिर इसकी मतलब कि इस इक्वेशन से हमें क्या हासिल होता है, तो इस इक्वेशन से हम शेप ऑफ ऑर्बिटल्स आता है, क्वांटम नंबर जो हमें पूरे एटम्स का एड्रेस अता पता देते हैं, ठीक है, पता रहे। शेप ऑफ ऑर्बिटल्स तो ये ओरिएंटेशन ऑफ ऑर्बिटल्स और बिहेवियर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ये सब क्या ये Schrodinger Wave Equations क्या कर देता है, ये एक्सप्लेन बयान कर देता है। जैसे आपके आपको पता है कि ये एक न्यूक्लियस है, इससे एक जो है ना ये क्या है, शेल से, और शेल में जो इलेक्ट्रॉन है ये मूविंग करता है इस तरह वेव की शक्ल में, ठीक है, ये मूविंग करता है वेव की शक्ल में। तो ये जो मूविंग करता है आपको पता है कि वेव की शक्ल में मूविंग करता है। ये हुआ रेडियस, इसको हम कहते हैं रेडियस। और फर्ज करें ये इलेक्ट्रॉन, ये या हम यहाँ एक पॉइंट ड्रा करते हैं जिसे हम कहते हैं पी, और ये इस तरह, ठीक है। और ये जो मूविंग करता है हम कहते हैं कि इलेक्ट्रॉन यहाँ है या यहाँ है, तो इसको हम कहते हैं प्रोबेबिलिटी, और ये साइज से हम रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि इसको हम ए कहेंगे, ठीक है, इस पॉइंट को हम बी कहेंगे और इसको सी कहेंगे। ये रेडियस है, ये हमारे पास हाइपोटेन्यूज है, और ये जो मूविंग कर रहे हैं इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, तो इसको हम कहते हैं साई। फिर आपको ये पता होना चाहिए कि हम यहाँ जो रेशोज यूज करते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो, तो हम यूज करेंगे sine theta is equal to perpendicular divide by hypotenuse, ठीक है। तो साइन थीटा इक्वल हो जाएगा, यहाँ जो है ना परपेंडिकुलर किस चीज का, साई के बराबर होगा, क्योंकि ये परपेंडिकुलर है, तो हम यहाँ परपेंडिकुलर की जगह साई लिखेंगे, और हाइपोटेन्यूज किस चीज के बराबर है, ए के, तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, ए लिखेंगे, ठीक है। अब क्या करना है हमें, ये करने के हमें ये साई निकालना है कि इलेक्ट्रॉन कहाँ पाए जाते हैं, क्योंकि हमने कहा कि बिहेवियर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन और जो है ना इलेक्ट्रॉन पाए जाने का इक्वेशन है कि इलेक्ट्रॉन कहाँ पाए जाते, तो हम ये साई निकालेंगे। तो इसके नीचे कुछ भी नहीं है, वन है, तो साई को वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे और साइन थीटा को ए के साथ, तो ये इस तरह आ जाएगा कि psi is equal to A sine theta. जब हम ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो ये इक्वेशंस आता है।
ठीक है, अब हम क्या करना है, हमें ये थीटा की वैल्यू निकालना है। ठीक है, हम ये थीटा की वैल्यू निकालेंगे। तो थीटा की वैल्यू किस तरह निकालेंगे, जैसे कि आपको पता है कि इलेक्ट्रॉन इस तरफ मूविंग कर रहे हैं सर्कल में तो रोटेशनल है। अगर ये वेलोसिटी है, क्योंकि वेलोसिटी इसलिए है कि ये जब मूविंग करता है तो इस तरफ, तो इसकी डायरेक्शन इस तरफ आता है, जब ये इलेक्ट्रॉन से आता है तो इसकी डायरेक्शन इस तरफ आता है, फिर जब ये इलेक्ट्रॉन यहाँ आता है तो इसकी डायरेक्शन इस तरफ आता है। यूनिफॉर्म वेलोसिटी है और डायरेक्शन चेंज होता है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये रोटेशनल मोशन है, थोड़ा फिजिक्स भी इनमें ज़्यादा इंक्लूड है। तो ये रोटेशनल मोशन है, तो रोटेशनल मोशन में हम वेलोसिटी ओमेगा से रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, और डिस्प्लेसमेंट है, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट क्या है कि ये shortest displacement per unit time जो है ना वो हम कहते हैं कि वेलोसिटी है। तो यह रोटेशनल है, इसको हम कहते हैं थीटा। थीटा जो है ना ये डिस्प्लेसमेंट हो गया, टाइम है, और ये ओमेगा जो है ना ये यहाँ रोटेशनल वेलोसिटी से। ठीक है, तो हमें थीटा निकालना है, तो ओमेगा के नीचे कुछ भी नहीं है, वन है, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, थीटा वन के साथ मल्टीप्लाई हो जाए थीटा आता है और ये ओमेगा टी आता है। तो हम यहाँ क्या करेंगे कि थीटा का जो वैल्यू है ओमेगा और टी, तो इसको हम इस इक्वेशन में पुट करेंगे। तो ये psi is equal to A sine omega T. ठीक है, क्योंकि थीटा की जगह हमने किया ओमेगा और टी पुट किया। अब हम क्या करना है, हमें ये करना है कि हम इस ओमेगा की वैल्यू निकालेंगे, तो इस इक्वेशंस को यूज करेंगे। ठीक है, तो आपको ये पता है कि theta is equal to omega T है। ठीक है, तो हम यहाँ क्या करेंगे, ओमेगा यहाँ भी डिवाइड करेंगे और ओमेगा यहाँ भी डिवाइड करेंगे, तो ओमेगा ओमेगा के साथ कैंसिल हो जाएगा, यहाँ आ जाएगा T is equal to theta divide by omega. आपको पता है कि थीटा हमारे पास इक्वल होता है टू पाई, क्योंकि सर्कमफेरेंस ऑफ the circle बोलते हैं। अब ये इस टू पाई को जो है ना हम इस इक्वेशंस में पुट करेंगे, तो t is equal to theta की जगह हम क्या पुट करेंगे, टू पाई पुट करेंगे। ठीक है, तो ये टू पाई और ये ओमेगा अपनी जगह आ जाएगा। ठीक है, अब आपको ये पता होना चाहिए कि हम फ्रीक्वेंसी कहते हैं कि फ्रीक्वेंसी हमारे फ्रीक्वेंसी we बार से हम रिप्रेजेंट करते हैं कि फ्रीक्वेंसी हमारे पास इक्वल है रिसिप्रोकल ऑफ टाइम पीरियड्स। ठीक है, या हम फ्रीक्वेंसी इसको भी कहते हैं कि आ, कितने नंबर ऑफ वेव्स पास होते हैं पर यूनिट टाइम, तो उसको हम फ्रीक्वेंसी कहते हैं और इसको हम वी बार से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, अब क्या करना है, अब करना यह है कि इस टी का वैल्यू ये इसको हम यहाँ टी की जगह पुट करेंगे, तो वी ये हमारे पास आ जाएगा वी बार। ठीक है, फ्रीक्वेंसी और वन ओवर टी की जगह हम क्या पुट करेंगे, ये two pi divide by omega. ठीक है, अब ओमेगा यहाँ ले जाओ, फिर यहाँ ले जाओ, तो क्या ऊपर करेंगे तो माइनस ओमेगा, फिर ऊपर करेंगे तो क्या प्लस ओमेगा, तो ये हमारे पास हो जाएगा ओमेगा डिवाइड बाय टू पाई। ठीक है, अब क्या करना है कि ये तो हमारे पास इक्वेशंस आया, मैंने क्या कहा था कि हमें ओमेगा निकालना है, तो फ्रीक्वेंसी के नीचे कुछ भी नहीं है तो वन तो है ना, ओमेगा को हम वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे और फ्रीक्वेंसी को टू पाई के साथ। तो ओमेगा जब वन के साथ मल्टीप्लाई हो जाए तो ओमेगा आता है, ठीक है, और ये टू पाई और यह क्या आ जाएगा, ओमेगा फ्रीक्वेंसी, we bar frequency. तो इस इक्वेशंस को हम क्या करेंगे, यहाँ पुट करेंगे ओमेगा की वैल्यू में, ठीक है, ओमेगा की वैल्यू में ये वैल्यूज, ये टू पाई वी, ओमेगा की टू पाई वी वैल्यू हम इस इक्वेशन यहाँ ओमेगा में जगह आ, की, आ, की जगह में पुट करेंगे। तो ये psi is equal to A sine, तो ओमेगा की जगह हम क्या पुट करेंगे, ओमेगा की जगह हम पुट करेंगे टू पाई फ्रीक्वेंसी, तो यह हमारे पास आ जाएगा टू पाई और यह क्या हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी, ठीक है। अब हम यहाँ जो है ना, और ये टी भी अपने जगह आ जाएगा। तो आपको एक और बात बताऊं कि यहाँ हम टी की वैल्यू निकालेंगे। अब टी की वैल्यू निकालेंगे तो टी आपको पता है कि हमारे पास जो है ना स्पीड, स्पीड हमारे पास बराबर होता है distance per unit time is called speed. X जो है ना डिस्टेंस है, टी टाइम है और ये वी क्या है, यही स्पीड है। तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो डिस्टेंस हमारे पास बराबर हो जाएगा वी टी, क्योंकि एक्स मल्टीप्लाई बाय वन तो एक्स और वी मल्टीप्लाई बाय टी तो वी टी। हमें क्या निकालना है, हमें टी निकालना है, तो हम क्या यहाँ क्या करेंगे, v को हम यहाँ भी डिवाइड करेंगे और v को हम यहाँ भी डिवाइड करेंगे, तो v v के साथ कैंसिल हो जाएगा, तो t is equal to x by v। अब क्या करेंगे, ये t की वैल्यू जो आया है x by v, इसको हम पुट करेंगे इस इक्वेशंस में। तो हमारे पास psi is equal to a sine two pi frequency और t की जगह हम क्या पुट करेंगे, x by v, ठीक है, x by v put करेंगे, x by v, ठीक है। तो ये हमारे पास आ, इसको हम इक्वेशंस वन बोलेंगे, ठीक है। अब आपको पता है कि ये जो इक्वेशंस हमारे पास बन गए, इसको हम इक्वेशंस टू का नाम भी अलॉट्स करेंगे, ठीक है। अब आपको एक और बात बताता चलूं कि हमारे पास जो है ना यहाँ यहाँ मैं आपको एक थोड़ा सा हमारे पास जो है ना आपको वेव्स के लिए एक इक्वेशन है v is equal to F lambda, ठीक है। इससे हम एफ लेमडा हम यहाँ भी डिवाइड करेंगे, लेमडा हम यहाँ भी डिवाइड, लेमडा लेमडा के साथ तो कैंसिल हो गया तो फ्रीक्वेंसी, और फ्रीक्वेंसी को हम वी बार से रिप्रेजेंट करता है और वी और लेमडा अपनी जगह आ जाएगा, ठीक है। ये फ्रीक्वेंसी है, ये एफ है, लेकिन हमने वी बार में इस इक्वेशन से रिप्रेजेंट किया है, ठीक है। अब ये जो वैल्यू फ्रीक्वेंसी का आया है इसको भी हम इस इक्वेशन नंबर टू में पुट करेंगे। तो ये psi is equal to A sine two pi, ठीक है। और फ्रीक्वेंसी की जगह हम क्या पुट करेंगे, v divide by lambda, v mean speed और लैम्डा मीन वेवलेंथ। तो ये हमारे पास आ जाएगा v by lambda, ठीक है, और ये आ जाएगा x by v इस, ठीक है, ये इक्वेशन आया। अब v जो है ना, इस v के साथ हम कैंसिल करेंगे, ठीक है, क्योंकि एक मल्टीप्लिकेशन से एक डिवाइड में है तो कैंसिल होता है। तो ये हमारे पास बच जाएगा psi is equal to A sine two pi x lambda, ठीक है, इसको हम बोलते हैं इक्वेशन नंबर थ्री, ठीक है। ये हमारे पास जो इक्वेशंस आया है, इसको हम अब क्या करेंगे, अब करेंगे कि equation three will be differentiate, will be differentiated with respect to x. इस को हम डिफरेंशिएट करेंगे किस चीज के साथ, एक्स के साथ, ठीक है। तो दोनों साइड्स को हम डिफरेंशिएट करेंगे तो ये इक्वेशंस आ जाएगा कि डी साई, ये डिफरेंशियल्स का साइंस है और ये हमारे पास आएगा डिफरेंशियल एक्स, ठीक है। अब डी बाय डी एक्स ये क्या है, ये डिफरेंशियल है, तो ये a sine two pi x lambda, ठीक है, ये आ जाएगा। अब क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप करना है कि ये है डी साई, ये है डी एक्स। अब हम ए को बाहर लिखेंगे और इसका डिफरेंशियल लिखना है कि d sine two pi x और ये क्या है डी एक्स। आपको एक अहम बात बताता चलूँ कि हमारे पास जो है ना, आपको ये पता होना चाहिए कि डिफरेंशियल ऑफ जो हमारे पास साइन है कि हम साइन का जो डिराइवेट्स लेते हैं तो वो हमारे पास कॉस ऑफ एक्स के बराबर होता है, ठीक है। और जब हम डिराइवेट्स ऑफ कॉस एक्स लेते हैं, ठीक है, तो वो हमारे पास माइनस साइन एक्स के बराबर होता है, ठीक है। ये दोनों आ, को याद रखना है, ठीक है। अब हम यहाँ जो डिराइवेट्स लेंगे तो हम साइन थीटा का भी डिराइवेट्स लेंगे और फिर उनके बाद जो ये एंगल्स आया हुआ है, ये थीटा थीटा एंगल से आया हुआ है, ठीक है, इससे आया हुए, तो इसके लिए हम अलग डिराइवेट्स लेंगे, ठीक है। अब क्या करना है, इसका जो डिफरेंशियल है वो हमारे पास क्या जाएगा, वो d psi by d x is equal to, ये तो हम एन ए को बाहर रखा है। अब डिराइवेशन डिराइवेटिव ऑफ साइन किसके बराबर है, कास के बराबर है, तो हम ये लिखेंगे cos two pi x lambda. Full इसकी डिराइवेट्स ली, ठीक है, इसकी डिराइवेट्स ली तो साइन से क्या आता है, काज आता है, और वो ये सब हम लिखेंगे इसके साथ, ठीक है, इसके साथ। लेकिन अब क्या करना है, आपको ये पता है कि हम इसका डिराइवेट्स लेंगे तो फिर इस एंगल का भी लेंगे, तो एंगल का डिराइवेट्स हम इस तरह ये ऐसे लिखते हैं, ठीक है, कि ये हमारे पास डी बाय डी एक्स और टू पाई एक्स, ये डिराइवेट्स का सिंबल से कि हम इस तरह डेरिवेट्स लेते हैं और ये टू पाई एक्स लेमडा क्योंकि इसका फिर हम अलग इसका हम अलग भी डेरिवेट्स लेंगे। दोनों का मतलब है कि एक इसके साथ लिया और फिर इस एंगल का हम अपना ऐसा लेंगे डेरिवेट्स लेंगे, ठीक है। तो आपको मैंने बताया था कि डेरिवेट्स ऑफ साइन हमारे पास बराबर होता है कास का, ठीक है। और इस ये अपने लिए ये, ये थीटा का हमने अलग, ये तो एंगल आया था ना, तो इसके हम अलग सा डेरिवेट्स लेंगे, ठीक है। तो हमारे पास d psi is equal to d x आ जाएगा, ठीक है। और ये a cos two pi x lambda आ जाएगा, ठीक है। ये एक्स एक्स के साथ मतलब है कि हम ये इस तरह लिख के कि ये एक्स यहाँ लाए, ठीक है। तो डी एक्स डी एक्स आ जाएगा और ये टू पाई लेमडा अपनी जगह, तो इससे वन आता है और वन मल्टीप्लाई करें तो फिर क्या आता है, वही आता है जिसके मतलब कि वन इनके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर भी ये आ जाएगा। तो हमारे पास d psi is equal to do a d x है और ये क्या आ जाएगा, ये हमारे पास आ जाएगा, तो इसको मैंने यहाँ लिख दिया, ठीक है, स्टार्ट में लिख दिया टू पाई लेमडा, ठीक है। और ये क्या आ जाएगा, a cos two pi x lambda, ठीक है। अब क्या करना है, अब इसका अगेन डिफरेंशिएट लेना है, इसको हम इक्वेशन नंबर फोर के नाम देंगे, ठीक है, इक्वेशन नंबर फोर। तो हम यहाँ लिखेंगे कि equation number four can be differentiated, इसको हम again different can be again differentiate, एक बार डिफरेंशिएट किया लेकिन अब दूसरी बार भी डिफरेंशिएट करेंगे, ठीक है। अब इसको दूसरी बार डिफरेंशिएट करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा d square psi d x square, क्योंकि दूसरी बार डिफरेंशिएट्स करना है। ये तो कांस्टेंट टर्म है तो ये हम बाहर लिखेंगे टू पाई साई ए और इसका हम डिफरेंशिएट्स लेंगे d by d x cos two pi x lambda. याद रखिए कि हम कास का डेरिवेट्स लेंगे इनके कंबाइन में और फिर इनके बाद इस एंगल का अलग डेरिवेट्स लेंगे, ये डेरिवेशंस का रूल्स है, ठीक है। ये तो अपनी जगह आ जाएगा, ये टू पाई लेमडा और ये आया हमारे पास ए। आपको मैंने बताया था यहाँ के, देखिए यहाँ कि हम जब हम कास का डेरिवेट्स लेंगे, जब हम साइन का डेरिवेट्स लेंगे तो कास आ जाएगा और जब कास का डेरिवेट्स लेंगे तो माइनस साइन आ जाएगा। तो हम यहाँ क्या, जब कास का डेरिवेट्स लेंगे तो क्या आ जाएगा, ये हमारे पास आ जाएगा sine two pi x lambda, ठीक है। ये इस डेरिवेट्स मतलब कि कास का डेरिवेट्स लेकर हमने ये साइन निकाला, ठीक है, माइनस साइन, और ये वैल्यू अपनी जगह इसके पास है। अब हम इसका जो है ना ये एंगल, ठीक है, इसका हम अलग सा डेरिवेट्स लेंगे। जब हम अलग सा डेरिवेट्स लेंगे तो d by d x two pi x lambda, ठीक है।
अब यहाँ देखिए कि d square psi d x square is equal to ये आ जाएगा टू पाई और ये क्या है? लेमडा है, ठीक है, minus a sine two pi x lambda ये आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ जो हम ये, ये करेंगे कि डी एक्स हम यहाँ लिखेंगे और यह डी एक्स अपनी जगह और यह टू पाई लेमडा आ जाएगा। क्या क्या यहाँ जो एक्स है ये यहाँ लिख दिया, इस तरफ ला दिया, इससे वन आता है, वन के साथ ये मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर क्या आ जाएगा, ये फिर आ, वही आ जाएगा, मतलब है कि टू पाई लेमडा आ जाएगा, वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो ये two pi lambda minus a sine two pi x lambda और ये क्या आ जाएगा, टू पाई लेमडा, ठीक है। अब क्या करना है, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि ये सेम है तो मल्टीप्लिकेशन में तो इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे। दूसरी बात ये डी स्क्वायर साई अपनी जगह लिखेंगे इस तरह, डी स्क्वायर साई और डी एक्स स्क्वायर है, ठीक है। अब क्या करना है, अब यहाँ देखिए कि two multiply by two four, तो फोर पाई लेमडा आ जाएगा क्योंकि टू और टू मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो फोर आ जाएगा, ठीक है। हम क्या लिखेंगे, फोर और पाई पाई मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर पाई स्क्वायर और लेमडा लेमडा तो लेमडा स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ आ जाएगा हमारे पास के four pi square lambda square. इस यहाँ देखिए टू टू के साथ मल्टीप्लाई हुआ तो फोर आता है, यहाँ लिख दिया। पाई पाई के साथ मल्टीप्लाई हुआ तो पाई स्क्वायर यहाँ लिख दिया। लेमडा लेमडा के साथ मल्टीप्लाई हुआ तो लेमडा स्क्वायर यहाँ लिख दिया। अब बाकी क्या बचा है, माइनस ये बचा है तो मैं यहाँ ये लिखूंगा, ठीक है। ये क्या है, a sine two pi x lambda. आपको ये पता होना चाहिए कि स्टार्टिंग में जो हम इक्वेशंस कर रहे थे तो हमने बताया था कि ये किस चीज के बराबर है, ये वोल्ट टर्म्स, इसको माइनस को हम बाहर रखेंगे क्योंकि ये एक कांस्टेंट है, ठीक है। तो इसको हम d square psi d x square is equal to, ये माइनस हमने बाहर लिख लिया four pi square psi square और ये हमारे पास आया a sine two pi x lambda, क्योंकि ये तो सारे मल्टीप्लिकेशंस में है एक दूसरे का के साथ, इसलिए। अब आपको ये पता होना चाहिए कि ये a sine two pi x lambda हमारे पास इक्वल होता है साई के। हमने कहा पहले भी कहा था, यहाँ देखिए, ठीक है, यहाँ देखिए हमने यहाँ कहा था कि psi is equal to a sine two pi x lambda किस चीज के बराबर होते हैं, साई। तो इसके तो यहाँ हम क्या a sine two x lambda की जगह हम साई पुट करेंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास आ जाएगा d square psi d x square is equal to minus four pi square lambda square, ठीक है। और यहाँ हम क्या पुट करेंगे, साई पुट करेंगे, ठीक है। अब आपको ये पता होना चाहिए कि इसको हम इस तरफ, ये माइनस है, जब हम इसको इस तरफ ले जाएंगे तो प्लस हो जाएगा, d square psi d x square, ठीक है। और ये क्या हो जाएगा, ये plus four pi square lambda square psi is equal to zero, क्योंकि यह माइनस यहाँ आ जाएगा प्लस, तो यहाँ कुछ बाकी नहीं तो जीरो लिखेंगे। अब इसको हम इक्वेशंस का नेम अलाट करेंगे, इसको हम बोलते हैं इक्वेशन नंबर फाइव, ठीक है। हम कहेंगे कि इक्वेशन नंबर फाइव जो है ना, ये क्लासिकल इक्वेशन है। Equation number five is called classical equations, is called classical equations. ये क्या है, ये क्लासिकल इक्वेशंस है, ठीक है। अब इसको जो ये लैम्डा है तो इसको हम मोमेंटम्स में चेंज करेंगे। मोमेंटम में चेंज करेंगे तो आपको ये पता होना चाहिए कि according to de Broglie, according to de Broglie, de Broglie हमारे डी ब्रॉगली कहते हैं, डी ब्रॉगली जो इक्वेशन है वो कहते हैं कि जो लैम्डा है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है किस चीज के लिए, मोमेंटम के लिए, ठीक है। अब ये डी ब्रॉगली इक्वेशंस जो है ना, इसको हम क्या करेंगे, इसको हम स्क्वायरिंग करेंगे, मतलब कि दोनों साइड को हम क्या क्या करेंगे, इसको हम स्क्वायर करेंगे। जब इसको हम स्क्वायर करेंगे तो ये भी स्क्वायर आ जाएगा, ये भी स्क्वायर, एच जो है ना ये प्लैंक्स कांस्टेंट है, ये लैम्डा जो है ये और ये एम वी जो है ना ये मोमेंटम है, ठीक है। इसको हमने स्क्वायर किया तो एम स्क्वायर और ये क्या आ जाएगा, we square. अब ये जो हमारे पास से वैल्यू आया है, हम इसको इक्वेशन नंबर फाइव की लैम्डा की जगह यहाँ पुट करेंगे, इस लैम्डा की वैल्यू, तो इसको हम बी कहेंगे। तो हम कहते हैं कि पुट बी, ये जो बी का वैल्यू पुट करेंगे किस चीज में, इक्वेशन फाइव में, है ना, इक्वेशन फाइव, ठीक है। तो ये क्या इक्वेशन फाइव क्या हो जाएगा, इक्वेशन फाइव हो जाएगा d square psi d x square, ठीक है, प्लस फोर पाई स्क्वायर, ठीक है। और लैम्डा की जगह हम क्या पुट करेंगे, Planck square is equal to m square v square, और ये साई अपनी जगह इज इक्वल टू जीरो आ जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको यहाँ लेंगे तो माइनस, फिर इसको यहाँ लेंगे तो यहाँ क्या आ जाएगा, प्लस आ जाएगा, ठीक है। और ये एच अपनी जगह आ जाएगा। हमने क्या किया, ये हमारे पास आ जाएगा d square psi d x square, ठीक है, प्लस फोर पाई स्क्वायर, और इसको हमने यहाँ जब ले गए थे तो माइनस, अब फिर ऊपर ले गएंगे तो प्लस हो जाएगा, एम स्क्वायर we square की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ आ जाएगा M square V square और ये प्लैंक्स का जो स्क्वायर है ये अपनी जगह रह जाएगा और psi is equal to zero ठीक है। तो इस इक्वेशन को अब हम क्या करेंगे, एनर्जी में express in terms of energy जो है ना वो एक्सप्रेस करेंगे। In order to express in order to express in terms of energy, terms of energy के उसको हम एनर्जी के फॉर्म में एक्सप्रेस करेंगे। तो आपको पता है कि टोटल एनर्जी हमारे पास इक्वल होता है kinetic energy plus potential energy, ठीक है। अब आया हम जो है ना ई जो टोटल एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी आपको पता है कि one over two M V square के बराबर है। ये काइनेटिक एनर्जी जो इलेक्ट्रॉन मूव्स कर रहे हैं तो काइनेटिक एनर्जी हम इसको मोशंस है जिस आ, जो मोशंस हो रहे हैं तो इसको हम कहते हैं काइनेटिक एनर्जी। और जो ये न्यूक्लियस जो इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींचता है तो इसको हम कहते हैं पोटेंशियल एनर्जी जो पुल लगाता है, और पोटेंशियल एनर्जी को हम वी से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको अपनी जगह लिखेंगे और ये वी स्क्वायर वी जो यहाँ प्लस है, जब इसको हम यहाँ इस तरफ ले ले जाएंगे, राइट से लेफ्ट साइड की तरफ ले जाएंगे तो यहाँ प्लस है क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ई अपनी जगह आ जाएगा। ये यहाँ प्लस है तो जब हम इसको इस तरफ ले आएंगे तो माइनस हो जाएगा, वी लिखेंगे, ठीक है, is equal to one over two M V square. हमें क्या करना है, हमें इस वी स्क्वायर की वैल्यू निकालना है और यहाँ पुट करना है, ठीक है। और इसको हम इक्वेशंस का नाम देंगे तो ये हमारे पास ये हमारे पास इक्वेशन नंबर सिक्स आ जाएगा, ठीक है। अब क्या करना है, अब यहाँ करना है कि ये टू जो है ना ये मल्टीप्लिकेशंस के है, तो हम यहाँ जब लिखेंगे डिवाइड है तो इसको हम जब इस तरफ ले आएंगे तो मल्टीप्लिकेशंस में आ जाएगा। किस तरह मैं आपको बात कर रहा हूँ कि ये है two E minus V, two multiply by one over two M V square. या हम डिवाइड में आते हैं, अभी मल्टीप्लिकेशंस क्या, जब एक साइड करेंगे तो दूसरे साथ भी मल्टीप्लिकेशंस करेंगे, टू टू के साथ कैंसिल हुआ तो ये टू ई माइनस we बच गया, ठीक है, और ये क्या बच गया, एम we square है। अब आपको क्या करना है कि हम तो we square की वैल्यूज निकालना है, तो हम यहाँ भी एम डिवाइड करेंगे और यहाँ भी एम डिवाइड करेंगे। जब एम एम के साथ कैंसिल हो जाएगा तो we square बराबर हो जाएगा two is equal to E minus V M, ठीक है। अब ये जो वैल्यूज आया है इसको हम कहते हैं सी, तो हम कहते हैं कि put C in equation सिक्स। ये जो वी स्क्वायर की वैल्यू यहाँ से आई है इसको हम यहाँ पुट करेंगे, ठीक है, इस इक्वेशन के यहाँ में पुट करेंगे। तो यहाँ जो वैल्यूज आ जाएगा वो है कि d square psi d x square, ठीक है, यहाँ देखिए four, four pi square m square, four pi square m square और वी स्क्वायर की जगह हम क्या पुट करेंगे, इस वैल्यू को पुट करेंगे। तो ये हमारे पास आ जाएगा two e minus v m और यहाँ क्या आ जाएगा, यहाँ भी आ, आ जाएगा h square psi is equal to zero. तो ये क्या आता है, ये वैल्यूज हमारे पास आता है। अब यहाँ देखिए कि ये एम जो है ना इस ए, एक एम के साथ कैंसिल होता है क्योंकि मल्टीप्लिकेशंस और डिविजन्स में है। अब ये जो इक्वेशंस हमारे पास जाता है तो d square is equal to psi d x square, तो हम यहाँ लिखेंगे कि फोर पाई स्क्वायर ये एम रह जाएगा, ठीक है, और ये जो है ना ये टू ई माइनस we और ये क्या एच स्क्वायर आ जाएगा और इसको हम कहते हैं psi is equal to zero. अब क्या करना है, अब जो नेक्स्ट, अ, स्टेप है वो हम करेंगे कि इसमें अब और क्या करना है, ठीक है। तो यहाँ देखिए कि ये जो टू है ना इसको हम इस फोर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये d square psi d x square, ठीक है। अब आप यहाँ देखिए कि जब हम इस टू को फोर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, टू को फोर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो एट आ जाएगा, ये pi square m square e minus v और ये एच स्क्वायर साई आ जाएगा इज इक्वल टू जीरो, ठीक है, ये आता है। अब यहाँ देखिए इस इक्वेशंस को हम का-, कहते हैं कि this equation in which particle motion in one dimension. एक पार्टिकल से मतलब कि इलेक्ट्रॉन से वो जो भी है वो, अ, वेव का नेचर शो करते हैं, तो ये एक, अ, डायरेक्शंस में one D mean one dimension, क्योंकि हमने सिर्फ एक्स यहाँ एक्स लिखता है। सो, अ, इसको हम कहते हैं equation number seven. So equation seven for particle moving in one dimension, कि एक पार्टिकल है और इन वन डायमेंशन में मूविंग करता है तो इसके लिए ये इक्वेशन है। अब हम इक्वेशन शो करेंगे कि अगर वो एनी थ्री एक्सेस है तो ए एक एक्सेस में मूविंग करता है वो है एक्स एक्सेस, तो हम कहेंगे for any three axis, for any three axis कि वो तीनों एक्सेस में मोशंस करे, जैसे कि एक्स वाई जेड। तो फिर हम इक्वेशन सेवन को क्या लिखेंगे, इसको हम लिखेंगे कि d square psi d x square plus d square psi d y square plus d square psi d z square is equal to eight pi square, plus, यहाँ प्लस होता है, ठीक है, ये क्या है, ये भी प्लस है, ठीक है, plus eight square, uh, m E minus V और ये h square psi is equal to zero. तो ये अब ये जो इक्वेशंस आया है तो ये इक्वेशंस जो है ना, ये क्या करता है, ये तीनों मोशन मतलब कि थ्री डायमेंशन में जब पार्टिकल्स मूविंग करता है एक्स वाई जेड, तो इसके लिए ये इक्वेशंस है। अब आपको आ, ये बात आ, पता होना चाहिए कि इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम लेप्लेशियन ऑपरेटर्स कहते हैं। हमारे पास जो लेप्लेशियन ऑपरेटर होता है वो बड़ा d square psi d x square plus d square psi d y square plus d square psi d z square, ये बराबर होता है साई स्क्वायर डेल स्क्वायर साई के, डेल स्क्वायर साई, और इसको हम कहते हैं लेप्लेशियंस ऑपरेटर्स। तो इसकी जगह हम क्या कहते हैं, इसकी जगह हम लेप्लेशियन ऑपरेटर्स को पुट करेंगे और वो हमारे पास बराबर होता है del square psi plus eight pi square m E minus V और ये क्या h square psi is equal to zero. ठीक है, तो ये हमारे पास दिस इक्वेशंस आए Schrodinger इक्वेशंस, इसको हम और भी सिंप्लीफाई कर सकते हैं। ठीक है, सिंपलेस्ट फॉर्म में ले जा सकते हैं। ठीक है, अब क्या करना है कि ये है डेल स्क्वायर साई प्लस इस इक्वेशन को हम ई के साथ भी मल्टीप्लाई करेंगे माइनस we के साथ। किस तरह, eight pi square m E के साथ मल्टीप्लाई के ई आया, ठीक है, और ये एच स्क्वायर आया, और साई भी दोनों के साथ मल्टीप्लिकेशन है तो हम साई में ले, क्योंकि साई ई, ई के साथ भी है और साई वी के साथ भी है। अब क्या प्लस और माइनस, प्लस और माइनस से क्या आता है, माइनस आता है, तो क्या जाएगा इसके जब ये eight a pi square m को हम वी के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये ये आ जाए, ये आ जाएगा eight pi square m V psi h square, ठीक है, इज इक्वल टू जीरो ये आ जाएगा। ठीक है, हमने ये एट पाई स्क्वायर एम को ई के साथ भी मल्टीप्लाई की, पहला तो ये साई ई के साथ भी मल्टीप्लाई हो जाएगा और वी के साथ भी। इसके बाद हम एट पाई स्क्वायर एम को ई के साथ मल्टीप्लाई किया, ये आ जाएगा, और साई तो दोनों के साथ मल्टीप्लिकेशन में है इसलिए हमने ये लिख दिया। ठीक है, अब क्या करना है, अब इसको हम जो है ना दोनों साइड, इसको हम इस साइड पे ले जाते हैं, इस इक्वेशंस को ये जो है ना इस साइड पे ले जाता है फुल, तो ये क्या बन जाएगा एट स्क्वायर साई। इसको इसी को इस तरफ पे ले गए, जब ये यहाँ प्लस है इस तरफ करेंगे तो ये माइनस बन जाएगा eight pi square m E psi h square, और ये जब इस तरफ ले जाएंगे तो ये प्लस में, क्योंकि माइनस है तो इस तरफ ले जाएंगे प्लस हो जाएगा eight pi square m V psi. ठीक है, ये क्या है एच स्क्वायर। ठीक है, अब इस इक्वेशंस को, ठीक है, इसको हम कहते हैं इक्वेशन नंबर एट। इक्वेशन एट को हम मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई Equation eight, multiply equation eight किस चीज by h square eight pi square m के साथ क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, दोनों साइड पे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये डेल स्क्वायर साई और ये क्या आ जाएगा h square eight pi square m, ये इस तरफ आएगा, यहाँ देखिए, ठीक है। यहाँ हम करेंगे तो h square eight pi square m और ये क्या मल्टीप्लिकेशंस में है तो minus eight pi square m E psi h square और यहाँ देखिए plus h square eight pi square m, ये क्या आ जाएगा, ये हम लिखेंगे eight pi square m V psi h, ठीक है। अब यहाँ देखिए या ये एच स्क्वायर एच स्क्वायर के साथ कैंसिल हो जाएगा, eight pi square m eight pi square m के साथ कैंसिल हो जाएगा, प्लस इस तरफ देखिए एच स्क्वायर हम एच स्क्वायर के साथ कैंसिल करेंगे, eight pi square eight pi square के साथ कैंसिल करेंगे तो क्या बच जाएगा, ये बच जाएगा, ये हम आ, यहाँ लिखेंगे, ठीक है। इसको हम यहाँ लिखेंगे कि del square psi h square और यह है एट पाई स्क्वायर एम, ये आ जाएगा, ठीक है। यहाँ क्या बचा है, यहाँ बचा है कि माइनस बचा है और ई साई बचा है, यहाँ क्या बचा है प्लस ये क्या है वी और साई बचा है, क्या वी, वी और साई बचा है, ठीक है। ये इस इक्वेशन से आया है, ठीक है। अब आपको क्या करना है कि यह ई साई को हम इस साइड पे ले जाएंगे और इस इक्वेशन को हम इस साइड पे ले जाएंगे। जब इसको हम इस साइड पे ले जाएंगे तो ये प्लस में माइनस है तो प्लस में हो जाएगा, इज इक्वल टू अपनी जगह आ जाएगा, और इसको हम इस साइड पे ले जाएंगे तो ये क्या बन जाएगा, माइनस बन जाएगा, ठीक है। तो ये minus h square eight pi square m, ठीक है, और ये डेल स्क्वायर साई ये हो जाएगा और प्लस वी साई अपनी जगह आ जाएगा। क्या किया, ये यहाँ माइनस था इस तरफ ले गया प्लस, ये यहाँ प्लस था इस तरफ ले आया माइनस, ठीक है, बाकी वही है। अब आपको एक इम्पोर्टेंस बात बताता चलूं कि इसमें एक साई दोनों में कॉमन है, तो E psi is equal to यहाँ हम साई कॉमन लेंगे, साई कॉमन लिया, ठीक है, minus h square eight pi square m plus V, ठीक है, ये आया। इस ये जो है ना इसको हम कहते हैं हैमिल्टोनियन ऑपरेटर। क्या कहते हैं, हैमिल्टोनियन ऑपरेटर्स और वो डिनोट होता है एच से, ठीक है। ये हमारे पास किस चीज़ के बराबर होगा, एच। तो ये E psi is equal to H psi आ जाएगा, क्योंकि हमने जगह क्या एच लिख दिया और साई के साथ मल्टीप्लाई किया तो एच साई, ठीक है। ये जो हमारे पास इक्वेशंस आया है इसको हम कहते हैं simplest form of Schrodinger wave equation है, simplest form of Schrodinger wave equations है। ये एक बिल्कुल इजीएस्ट फॉर्म है श्रोडिंगर इक्वेशंस है, वेव इक्वेशंस। ये हमारे पास श्रोडिंगर। अब आपको एक बात बताता चलूँ कि बाज़ जो क्वेश्चंस आते हैं तो वहाँ क्वेश्चन आते हैं कि हैमिल्टोनियंस ऑपरेटर्स लिख के, तो हैमिल्टोनियन ऑपरेटर्स आपको कहाँ से लिखना है, आपको श्रोडिंगर वो इक्वेशंस लिखना है ये, ठीक है। फिर इनके बाद आपको ये लिखना है, तो इसमें आपका दो क्वेश्चंस जो है ना वो कंप्लीट हुआ। दो क्वेश्चन किस तरह कंप्लीट हुआ, दो क्वेश्चन इस तरह कंप्लीट हुआ, आपको एक श्रोडिंगर इक्वेशंस भी मुकम्मल डिराइव किया गया। दूसरा अगर क्वेश्चन आ जाए कि हैमिल्टोनियन ऑपरेटर्स लेके, तो यहाँ देखिए कि ये जो आ, आगे आ, आता है ना यहाँ थ्री डायमेंशंस के लिए श्रोडिंगर इक्वेशंस है, तो इनके बाद आप आ, ये डिराइवेशंस करें तो आपके साथ हैमिल्टोनियंस ऑपरेटर्स भी आ जाएगा, ठीक है। तो ये आज का हमारा लेक्चर था। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल Ahmad Education को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और, और दोस्तों के साथ भी शेयर करें। थैंक्स।